Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे Brain Teasers के क्वेश्चंस को, और इसके पहले के जो वर्कशीट है उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप तो राइट साइड कॉर्नर पे आपको एक पॉप नोटिफिकेशन दिखेगा, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे, वहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो आइए हम लोग यहाँ पे पहले फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और फर्स्ट क्वेश्चन कहता है टिक दी करेक्ट आंसर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फोर ऑप्शंस दिए हुए हम लोगों को, इसमें से एक अपना करेक्ट आंसर है उसको हमको टिक कर लेना है। तो आइए हम पहले स्टार्ट करते हैं ए नंबर से। कहता है which of the following can be angles of a triangle. तो यहाँ पे कौन सा आंसर हमारा होगा? तो आपको पता है ना कि ट्रायंगल जो होता है उसमें थ्री एंगल्स होते हैं, और थ्री एंगल्स जो होते हैं अगर उसका सम किया जाए तो कितना हमको मिलता है, वन एट्टी मिलता है। तो आप यहाँ पे चेक कर लीजिए कि कौन सा सेट है जिसमें हम सम करने से वन एट्टी हमको मिल जाएगा। तो फर्स्ट नंबर में अगर आप चेक करें तो forty plus thirty plus forty five, अगर आप यहाँ पे इसको सम करते हैं तो आपको कितना मिल जाता है, वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन। ठीक है, तो ये तो हमारा आंसर नहीं होने वाला है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे सेकंड नंबर ऑप्शन पे। तो यहाँ पे सम करने से कितना मिल जाता है आप देख लीजिए। ये हमारा है सेवेंटी प्लस फिफ्टी, ये दोनों को सम करने से वन ट्वेंटी मिल गया, वन ट्वेंटी और यहाँ पे है थर्टी फाइव। तो इसको फिर सम करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाता है वन हंड्रेड एंड फिफ्टी फाइव। ठीक है, तो वन हंड्रेड एंड फिफ्टी फाइव तो आंसर नहीं होगा, क्योंकि Triangles के तीनों एंगल्स जो होते हैं उसका सम कितना होता है, वन एट्टी होता है। अब यहाँ पे अगर हम सम करते हैं तो यहाँ हमको मिल जाता है टू हंड्रेड एंड सिक्सटी, ये भी हमारा नहीं होगा। यहाँ पे सम करने से हम लोगों को मिलता है कितना, वन एट्टी, तो इसलिए ये हमारा हो जाएगा आंसर। ठीक है, फोर्थ नंबर हमारा करेक्ट आंसर है, इसको आप टिक कर लीजिए। नेक्स्ट हमारे पास बी नंबर क्वेश्चन है, इसको आप देखिए। कहते हैं two equal angles of a triangle are of measure seventy degree each. Okay, यहाँ पे जो टू एंगल्स हैं ट्रायंगल के वो दोनों क्या है ना, इक्वल हैं और उसका मेजरमेंट कितना है, सेवेंटी डिग्री है। The measure of third angle is, तो थर्ड एंगल का मेजरमेंट क्या हो जाएगा। तो आइए यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं एक ट्रायंगल। ये देखिए मैंने यहाँ पे एक ट्रायंगल बना लिया है और यहाँ पे इसका कुछ नाम हम लोग दे सकते हैं। सपोज कीजिए कि हम लोग इसका नाम यहाँ पे ए, बी और सी रख देते हैं। ओके, तब यहाँ पे हमारा पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे टू एंगल्स जो है ना वो इक्वल हैं और उसका मेजरमेंट कितना है, तो सेवेंटी डिग्री है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं ना, मान लेते हैं कि ये हमारा सेवेंटी डिग्री है और ये जो एंगल है ये भी हमारा कितना है, सेवेंटी डिग्री है। ओके, अब यहाँ पे कहता है the measure of third angle is, तो ये हमारा थर्ड एंगल हो जाएगा। इसका मेजरमेंट क्या होगा, तो हम लोग मान के चलते हैं कि ये हमारा क्या है, एक्स है। अब यहाँ पे जो थ्री एंगल्स हैं, थ्री एंगल्स का सम कितना हो जाएगा, वन एट्टी हो जाएगा। तो आप देख लीजिए हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं angle A plus angle B plus angle C इक्वल टू कितना, 180 हम लोग यहाँ पे नोट कर सकते हैं। अब आइए हम लोग यहाँ पे वैल्यूज़ को पुट कर लेते हैं। तो एंगल ए, एंगल ए का वैल्यू हम लोग क्या मान लिए, एक्स मान लिए हैं, और बी हमारा कितना है, 70 के इक्वल है, हम यहाँ पे 70 डिग्री पुट कर लेते हैं। और सी भी हमारा 70 है, चूँकि टू एंगल्स जो है ना वो इक्वल है और दोनों का मेजरमेंट कितना है, 70 है, तो आप यहाँ पे 70 डिग्री पुट कर लीजिए। अब देखिए ये हमारा कितना हो जाता है, यहाँ से हमको x मिल जाएगा, तो ये हमारा x रह जाता है, 70 और 70 को ऐड कर लिए तो 140 डिग्री आ गया, और ये इक्वल टू कितना, 180 आ गया। ये जो है हमारा 140 है, इसको हम राइट साइड ले जाएंगे तो माइनस में हो जाएगा, तो अभी हमारे पास x का वैल्यू आ जाएगा। देखिएगा x is equal to क्या हो जाएगा, 180, राइट साइड पहले से है, इसमें हम 140 को लेफ्ट साइड से राइट साइड शिफ्ट कर रहे हैं, तो हमारा ये किस में आ जाएगा, माइनस में, चूँकि यहाँ पे प्लस में है। 180 में अगर 140 डिग्री हम माइनस कर लें तो हमारे पास कितना आ जाता है, 40 डिग्री आ जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो हमारा एंगल है वो कितना है, 40 डिग्री है। तो आप देखिए यहाँ पे 40 डिग्री कौन सा ऑप्शन पे है, तो थर्ड नंबर ऑप्शन है, यहाँ पे 40 डिग्री दिया हुआ है, इसका मतलब थर्ड नंबर हमारा करेक्ट आंसर होगा, हम इसको यहाँ पे नोट कर लेंगे। Okay, next question number C हमारे पास कहता है the side opposite to the vertex X of triangle X Y Z. तो एक्स वाई जेड क्या हमारा एक ट्रायंगल है और इसमें वर्टेक्स एक्स है, इसके ऑपोजिट कौन सा साइड होगा। तो यहाँ पे देखिए हम लोगों ने बना लिया है एक्स वाई जेड एक ट्रायंगल और ये हमारा वर्टेक्स एक्स है, इसके ऑपोजिट अगर हम देखें तो इसके ऑपोजिट हमको यहाँ पे कौन सा साइड दिख रहा है, वाई जेड दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप वाई जेड जो ऑप्शन है उसको आप टिक कर लीजिए। ये देखिए वाई जेड आपका पहले ही है, है ना, यही आपका आंसर होगा, आप इसको टिक कर लीजिए। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर डी, और यहाँ पे कहता है a triangle can have exterior angles. एक जो ट्रायंगल है उसके कितने एक्सटीरियर एंगल हो सकते हैं। तो यहाँ पे 6 दिया हुआ है, 4 दिया हुआ है, 3 दिया हुआ है, 2 दिया हुआ है। हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, 3 होगा। आप यहाँ पे देखिए हम लोगों ने पहले भी देख लिया था, ये हमारा एक ट्रायंगल है पी क्यू आर, इसमें से आप देख सकते हैं ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल हमारे एक्सटीरियर एंगल्स है। तो कितने एंगल्स होंगे, 1, 2 एंड 3, इसलिए हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ना, थर्ड नंबर 3। ओके, नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर ई है और यहाँ पे कहता है two angles of a triangle are 35 degree and 50 degree, what type of triangle is this. हमारे पास एक ट्रायंगल है और उसमें जो टू एंगल्स हैं उसका वैल्यू दिया हुआ है 35 डिग्री एंड 50 डिग्री। कहता है what type of triangle is this. तो इसके लिए हमको यहाँ पे थर्ड एंगल जो है ना वो थर्ड एंगल हम लोग को निकालना पड़ेगा। तो आइए इसको हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं पहले। तो मान के चलते हैं कि एक्स वाई जेड हमारा एक ट्रायंगल है और इसमें से टू एंगल्स दिए हुए हैं। एक तो हमारा दिया हुआ है कितना, 35 डिग्री, अभी आप यहाँ पे देख चुके हैं, और दूसरा है हमारा 50 डिग्री। ये हम मान लेते हैं कि ये हमारा सेकेंड एंगल है, ये कितना है 50 डिग्री है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे थर्ड एंगल का वैल्यू क्या होगा ये हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं। तो मान लेते हैं कि ये हमारा थर्ड एंगल है, इसको हम लोग अभी एक्स मान लेते हैं, तो सेम हमारा बन जाएगा। हम यहाँ पे शॉर्ट में बना लेते हैं, ठीक है। लिखते हैं angle X plus angle Y plus angle Z equal to कितना 180, चूँकि ये एंगल सम प्रॉपर्टी है आपको पता है। तो अभी ना x का वैल्यू हमको निकालना है, तो यहाँ पे x से रहने दीजिए, y का वैल्यू हम लोगों ने कितना मान लिया है 50 डिग्री, और z का वैल्यू हम लोगों ने मान लिया है कितना 35 डिग्री। तो इस तरह से हम इसको सम करके राइट साइड ले जाएंगे। तो अभी यहाँ पे x को आप रहने दीजिए, ये हमारा ऐड होकर कितना आ गया 85 डिग्री, और यहाँ पे राइट साइड कितना है 180 डिग्री। तो x का वैल्यू हमारा कितना आ जाता है 180 डिग्री माइनस हमारा यहाँ पे हो जाएगा 85 डिग्री। तो अभी आप देखिए यहाँ पे हमारे पास आ जाता है, अ, 95 डिग्री, ठीक है। तो 95 डिग्री हमारा हो गया थर्ड एंगल, है ना, ये हमारा हो जाता है यहाँ पे थर्ड एंगल। तो थर्ड एंगल का वैल्यू हमको मिल गया 95, यानी 90 से ज़्यादा है। तो ये हमारा ट्रायंगल कौन सा होगा? यहाँ पे पहला ऑप्शन हमारे पास है राइट एंगल। राइट एंगल नहीं होगा, क्योंकि राइट एंगल तभी होता जब उसमें से एक एंगल कितना होना चाहिए था, 90 के इक्वल होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कोई भी एंगल 90 के इक्वल नहीं है। अब दूसरा जो है ये हमारा है ऑब्ट्यूस एंगल, ठीक है। तो ऑब्ट्यूस एंगल ये ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक एंगल 90 से ज़्यादा है, तो हम इसको ऑब्ट्यूस पे टिक कर लेंगे। एक्यूट एंगल इसलिए नहीं होगा क्योंकि जितने भी एंगल्स हैं सभी का वैल्यू 90 से कम होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे एक हमारा जो थर्ड एंगल निकला वो कितना निकल गया 95 डिग्री निकल गया, यानी 90 से ज़्यादा हो गया, इसलिए एक्यूट भी नहीं होगा। आइसोसेलस भी नहीं होगा, आइसोसेलस में टू एंगल्स इक्वल होने चाहिए, तो टू एंगल्स तो इक्वल है नहीं, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पे second number obtuse angle. Next देखिए क्वेश्चन नंबर हमारे पास बी कहता है name the vertex opposite to side P Q of triangle P Q R. तो पी क्यू के ऑपोजिट हमको लिखना है यहाँ पे वर्टेक्स, ठीक है, name the vertex opposite to side P Q. तो पी क्यू ये हमारा हो जाएगा, तो बच क्या रहा है आर, तो आर हमारा वो वर्टेक्स हो जाएगा। तो हमारा जो आंसर होगा, आंसर में हमारा होगा यहाँ पे वर्टेक्स आर, ठीक है। आप अपने नोटबुक में नोट कर लेंगे, हमारा आंसर हो रहा है वर्टेक्स आर. क्लियर, ये देख लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम बी देखेंगे।
यहाँ पे कहता है how many triangles are there in the given figure. ये हमारा फिगर दिया हुआ है, इसमें से कितने Triangles बन रहे हैं। तो बहुत ही आसानी से हम यहाँ पे काउंट कर सकते हैं। पहले तो ये जो छोटा ट्रायंगल है इसको आप देख लीजिए, ये हमारा हो गया वन, ये हमारा टू, ये हमारा थ्री, वन टू थ्री, ये थ्री Triangles हमको दिख रहे हैं। प्लस आप ये ट्रायंगल को यहाँ पे ले लीजिए इस तरह से, ठीक है, ये हमारा फोर्थ हो गया, और एक इधर से ले लीजिए, ये हमारा फिफ्थ हो गया। तो हम लोगों का आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा फाइव, ठीक है, फाइव Triangles यहाँ पे हमको दिख रहा है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है all the three sides of a triangle are equal in length. जितने भी साइड्स हैं ट्रायंगल के वो सब के सब इक्वल लेंथ के हैं। What type of triangle is this, तो ये किस तरह का ट्रायंगल है, हम लोग को पता है ना, इक्विलेटरल ट्रायंगल ये कहलाता है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट पेज में हम लोग को बताया गया है all three sides are equal, तो हमारा वो क्या कहलाता है, इक्विलेटरल। तो हम लोग यहाँ पे आंसर क्या लिखने वाले हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल हम लोग यहाँ पे आंसर करेंगे। तो मैं यहाँ पे आंसर नोट कर देता हूँ, आप अपने नोटबुक में अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ये हमारा है इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है, कौन सा ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल, इसका आंसर हो गया। अब डी नंबर क्वेश्चन देखिए कहता है is it possible to construct a triangle with line segments of length five centimetre, seven centimetre, twelve centimetre, why. यहाँ पे क्या इस तरह का हम ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं जिसके साइड के लेंथ यहाँ पे दिए हुए हैं? अगर नहीं तो क्यों नहीं? तो यहाँ पे जो हमारा है कॉन्सेप्ट, वो कॉन्सेप्ट ये है कि टू साइड्स को अगर हम ऐड करेंगे तो जो आएगा वैल्यू वो थर्ड साइड से ज़्यादा आना चाहिए, उसका लेंथ से ज़्यादा आना चाहिए। तो यहाँ पे टू साइड्स को आप लीजिए, ये फाइव सेंटीमीटर और सेवन सेंटीमीटर, दोनों को अगर आप ऐड कर लेते हैं तो यहाँ पे ऐड करने से वो क्या मिल जाता है, आपको मिल जाता है ट्वेल्व सेंटीमीटर, ठीक है। थर्ड साइड कितना है यहाँ पे, थर्ड साइड आपका ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो थर्ड साइड से ज़्यादा वैल्यू आना चाहिए था, ज़्यादा वैल्यू नहीं आया, इक्वल आ गया, इसलिए इस कंडीशन में हम यहाँ पे ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट नहीं कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे आंसर लिखेंगे नो, बिकॉज, हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं because, because sum, sum of two sides, ठीक है, आ, लिखेंगे हम लोग no because sum of the lengths of two sides is not greater than third side. Third side से ज़्यादा नहीं है वैल्यू सम करने से, इसलिए हमारा यहाँ पे जो ट्रायंगल है वो नहीं बन सकता है। ओके, लास्ट यहाँ पे ई नंबर क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, कहता है name the exterior angle form at the vertex B of the given triangle. तो वर्टेक्स बी पे आप चले जाइए, ये वर्टेक्स बी हमारा यहाँ पे है, ठीक है। अब यहाँ पे जो एक्सटीरियर एंगल बन रहा है उसका नाम लिखना है, तो यहाँ पे एक्सटीरियर एंगल हमारा ए बन रहा है। अब इसका नाम क्या हो सकता है, तो सी बी वाई लिख सकते हैं हम यहाँ पे, ओके, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, angle C B Y, angle C B Y, ये हमारा आंसर हो रहा है। एक्सटीरियर एंगल हमारा यही बन रहा है वर्टेक्स बी पे। ओके, बिल्कुल सिंपल था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, कहता है A B C D are four points, join them in pairs, how many triangles are form. अगर यहाँ पे जो फोर पॉइंट्स दिखाए गए हैं हम इसको अगर यहाँ पे ज्वाइन कर दें तो कितने Triangles बन जाएंगे। तो आप इसको ना अपने नोटबुक में बना लीजिए, मैं यहाँ पे कर देता हूँ। हमको क्या करना है, सारे को ज्वाइन कर लेना है। तो मैं इसको ज्वाइन कर लिया। आ, जितने भी पॉइंट्स हैं सभी को आपको ज्वाइन कर देना है आपस में। कितने Triangles बनेंगे ये हमको यहाँ पे चेक कर लेना है। तो आइए पहले हम ज्वाइन कर लेते हैं, इसके बाद कितने Triangles बनेंगे वो भी हम यहाँ पे देख लेंगे। किसी भी पॉइंट को छोड़ना नहीं है, सारे के सारे पॉइंट्स को। तो यहाँ हमारे पास ये भी है, इसको भी हम ज्वाइन कर लें, ए सी हो गया। और इसके बाद हमारा एक इधर से बी और डी को भी हमको ज्वाइन करना पड़ेगा। तो बी और डी को हम ज्वाइन कर लिए। अब देखिए ये हमारा कितना हो गया, किसके इक्वल, ठीक है। अब ये हमारा हो गया है, हमने काम कर लिया कितने ट्रायंगल से, तो वन टू थ्री फोर, ये तो हमारा जो छोटा वाला ट्रायंगल है इसकी संख्या कितने, फोर है। अब इसके साथ हमको यहाँ पे आ, और भी जो Triangles हैं उसको लेना पड़ेगा। तो ए डी सी एक इधर से हो गया, डी बी सी एक इधर से हो गया, सी बी ए एक इधर से हो गया, बी ए डी एक इधर से हो गया। तो फोर Triangles यहाँ पे हो गए। तो फोर प्लस फोर कितने हो गए, टोटल एट Triangles यहाँ पे बन गए। तो हम लोगों का जो आंसर होगा वो कितना होगा, एट Triangles. क्या आंसर हो जाएगा हम लोगों का, एट Triangles. ओके, तो ये हम लोगों ने यहाँ पे कर लिया। आपको ये काम अपने नोटबुक में कर लेना है। अब नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर आता है थर्ड, कहता है look at the figure and fill in the blanks. Okay, तो यहाँ पे हमारे पास फिगर दिया हुआ है और यहाँ पे कुछ ब्लैंक्स दिए हुए हैं, इसको हमको फिल करने हैं। तो आइए मैं इसको यहाँ पे पहले पेपर पे बना लेता हूँ ये फिगर, और इसके बाद हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे। तो ये मैंने यहाँ पे नोट कर लिया है पेपर पे क्वेश्चन को। अब यहाँ पे हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए कहता है पहले यहाँ पे two triangles having point X, तो पॉइंट एक्स जो है ना इन देयर एक्सटीरियर आर, तो अभी जो पॉइंट एक्स है वो उसके एक्सटीरियर पार्ट में होना चाहिए। तो पॉइंट एक्स ये हमारा है, तो ये जो है एक्सटीरियर पार्ट में होना चाहिए। तो यहाँ पे कौन से ट्रायंगल होंगे, तो आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे जो आंसर होगा ये क्यू एस ए या तो फिर ए क्यू एस हम ले सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ट्रायंगल ट्रायंगल ए क्यू एस, ठीक है, ट्रायंगल ए क्यू एस, ये तो पहला हो गया। एक और आप ले लीजिए इधर से, हम यहाँ पे लिख सकते हैं ट्रायंगल पी क्यू ओ, चाहे तो पी ओ क्यू ऐसे भी ले सकते हैं। ये ट्रायंगल के बाहर में ये पॉइंट हमारा एक्स आ रहा है, तो हम यहाँ पे ट्रायंगल लिखेंगे पी ओ क्यू, ठीक है, इस तरह से हमारा ये हो गया। Next, two triangles which have O as one vertex, ठीक है, ओ क्या होना चाहिए, एक वर्टेक्स होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा ओ ए पॉइंट है, अब इसका वर्टेक्स होना चाहिए, तो आप लिख लीजिए, यहाँ पे हम लिख सकते हैं पी ओ टी लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं ट्रायंगल पी ओ टी। आपका आंसर कुछ और भी हो सकता है, आप दूसरा ट्रायंगल का नाम यहाँ पे नोट कर सकते हैं। हम लिखेंगे यहाँ पे टी ओ ए, ये भी लिख सकते हैं, या तो फिर पी ओ क्यू भी लिख सकते हैं, ए ओ क्यू भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आइए हम लिखते हैं T O A, triangle T O A. आप यहाँ पे कुछ और भी आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है two triangles which have P T as one side, ठीक है, पी टी क्या होना चाहिए, एक साइड होना चाहिए। वैसे दो Triangles के यहाँ पे एग्जाम्पल हमको देने हैं, तो पी टी होना चाहिए, ये देखिए पी टी ये आना चाहिए। तो सबसे पहले पी टी ओ ले लीजिए आप, है ना, ट्रायंगल पी टी ओ ले लीजिए। इसके बाद दूसरा ले लीजिए आप पी टी ए ले लीजिए, ठीक है, चाहे तो पी टी क्यू भी ले सकते हैं। ओके, तो आपके ऊपर है, आपको जो लगता है आप आंसर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ P T A, triangle P T A. आपका कुछ और भी आंसर हो सकता है। चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं two triangles having point Y in their interior part, ठीक है, तो पॉइंट वाई जो है उसके इंटीरियर पार्ट में होना चाहिए। वैसे दो Triangles के यहाँ पे एग्जाम्पल देने हैं। तो ये हमारा पॉइंट वाई है, इंटीरियर मतलब अंदर वाला पार्ट। तो यहाँ पे देख लीजिए क्यू आर एस, ये जो हमारा ट्रायंगल है इसके इंटीरियर पार्ट में वाई आ रहा है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे triangle Q R S, okay. और दूसरा ट्रायंगल हम यहाँ पे लिख सकते हैं क्यू ए आर, ये जो ट्रायंगल हम पूरा लेंगे तो इसके इंटीरियर पार्ट में आ जाएगा triangle Q A R, okay, triangle Q A R, ठीक है। इस तरह से देख लिया हमारा ये डी नंबर कंप्लीट हो गया। अब आते हैं ई नंबर क्वेश्चन पे। टू Triangles हमको यहाँ पे लिखने हैं। Two triangles which have A as one vertex, A क्या होना चाहिए, एक वर्टेक्स होना चाहिए। वैसे दो Triangles के यहाँ पे नेम हमको लिखने हैं। तो ये हमारा पॉइंट ए है, ठीक है, इसका वर्टेक्स होना चाहिए। तो हम लिखेंगे यहाँ पे ए क्यू एस, ये भी लिख सकते हैं। तो आइए हम नोट कर लेते हैं ट्रायंगल यहाँ पे ए क्यू एस, और दूसरा ए क्यू ओ भी लिख सकते हैं, ठीक है, या फिर ए ओ टी भी लिख सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आप कौन सा ट्रायंगल का नाम यहाँ पे लिखना चाहते हैं, है ना, वो करेक्ट होगा। ए ओ टी हम लिख लेते हैं, triangle A O T. Okay, तो इस तरह से देख लिए, बड़े आसानी से हम लोगों ने यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड को कंप्लीट कर लिया है। तो नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर, और ये है फिल इन दी ब्लैंक्स। तो आप यहाँ पे देखिए, पहला क्वेश्चन कहता है दी थ्री ब्लैंक दिया हुआ है of a triangle are non collinear. तो थ्री यहाँ पे साइड लिखेंगे कि वर्टेक्स लिखेंगे, है ना, या फिर हम एंगल्स लिखेंगे। तो हमारा जो आंसर यहाँ पे होगा वो होगा वर्टिसेस, ठीक है। तो जो हमारा होता है ट्रायंगल के वर्टिसेस वो क्या होते हैं, आपस में नॉन कोलिनियर होते हैं, वो एक लाइन में नहीं होते हैं। अब बी नंबर देखिए कहता है side opposite to the vertex vertex C, है ना, वर्टेक्स सी है, इसके ऑपोजिट में कौन सा साइड होगा। तो ए बी सी एक ट्रायंगल दिया हुआ है, तो सी को आप कैंसिल कर दीजिए, तो आपका बच क्या गया ए बी। तो आप यहाँ पे ए बी नोट कर लीजिए, ए बी साइड आपका हो जाएगा ऑपोजिट वर्टेक्स का। Vertex opposite to the side X Z, X Z आपका साइड लिया गया है, तो इसके ऑपोजिट में कौन सा वर्टेक्स होगा, तो एक्स जेड या आप यहाँ पे ओमिट कर दीजिए, एक्स और जेड को ओमिट कर दीजिए, तो बच क्या गया वाई। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या होगा, वाई हो जाएगा, ठीक है। जो साइड लिया गया है उसमें जो हमारा आ, नहीं लिया गया वो हमारा आंसर होगा, उसके ऑपोजिट हो जाएगा। आइए हम यहाँ पे आ, दिखाते हैं आपको पिक्चर, ठीक है। Vertex opposite to side X Y, X Y side के ऑपोजिट कौन सा वर्टेक्स होगा, तो ये देखिए ट्रायंगल हमारा यहाँ पे बना हुआ है, है ना, X Y Z, X Y Z हमारा ट्रायंगल बना हुआ है। साइड लिया गया है एक्स जेड, तो एक्स जेड के ऑपोजिट क्या होगा, वाई होगा। देख लीजिए एक्स जेड है ना, साइड हो गया ऑपोजिट टू वर्टेक्स वाई, तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे क्या फिल कर लिया, वाई फिल कर लिया। ओके, अब दूसरा ये भी हमारा ए बी सी देख लीजिए, और side opposite to vertex C, तो देखिए यहाँ पे ए बी सी एक ट्रायंगल बना हुआ है, ए बी सी एक ट्रायंगल बना हुआ है। अब यहाँ पे हमको लेना है क्या, वर्टेक्स सी के ऑपोजिट कौन सा साइड है, तो वर्टेक्स सी ये है, इसके ऑपोजिट कौन सा साइड होगा, ए बी होगा। ओके, ए बी हमारा हो जाएगा, तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे क्या लिखा है, ए बी लिख लिया है। और आगे आता है the other two angles of right angle triangle are acute angles. यहाँ पे क्या हो जाएगा ना, वो एक्यूट एंगल्स होते हैं, क्योंकि acute angles right angle triangle जो होता है उसमें एक एंगल तो 90 डिग्री होता है और जो दो एंगल्स रह गया वो क्या होगा, एक्यूट एंगल्स हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा E number, each angle of an equilateral triangle measures degree, तो ये 60 डिग्री, 60 डिग्री होगा, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल है ना, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में जितने भी एंगल्स होते हैं वो सब के सब इक्वल होते हैं, तो इसलिए यहाँ पे हमारा एक एंगल का वैल्यू कितना आएगा, 60 डिग्री आएगा।
सिक्सटी डिग्री कैसे होगा, तो मान लेते हैं कि ये हमारा एक ट्रायंगल है यहाँ पे, ठीक है, और इसका जो है इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो सारे एंगल्स इक्वल होंगे। एक्स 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 मान लेते हैं, तो x plus x plus x, three angles का सम कितना होगा, वन एट्टी हो जाएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए एक्स एक्स एक्स, ये हमारा कितना हो गया, three x equal to one eighty degree हो गया। तो एक्स का वैल्यू हमारा कितना हो गया, थ्री को राइट साइड लेंगे तो डिवाइड में आ जाएगा वन एट्टी डिवाइड बाई थ्री। अगर थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, सिक्सटी डिग्री मिल जाएगा। ओके, इसलिए यहाँ पे जो इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है उसके जितने भी एंगल्स होते हैं वो इक्वल होते हैं और उसका वैल्यू कितना होता है, सिक्सटी डिग्री के इक्वल हुआ करता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है Brain Teasers के सारे क्वेश्चंस को। So thanks for watching, have a glorious day ahead. और नेक्स्ट वीडियो लेसन में हम लोग हॉट्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे।